Hello friends, welcome to my safety training centre. So friends, आज हम बात करेंगे पेस्ट कंट्रोल के बारे में। सो, आप ये देख सकते हैं जो पोस्टर्स है, साइनेजेज है, ये आपको बता रहा है कि पेस्ट कंट्रोल से हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। नॉर्मली पेस्ट कंट्रोल से क्या है, ये मैनेजमेंट का रिक्वायरमेंट भी है, यहाँ का लेजिस्लेशन का रिक्वायरमेंट भी होता है, क्योंकि हम ऑयल एंड गैस सेक्टर में काम करते हैं। इन एरियाज़ में बहुत सारे मस्कीटोज़ होते हैं, कॉकरोच वगैरह अपना बिल्डिंग जहाँ हम रहते हैं वहाँ होते हैं। तो हमने कुछ क्वेश्चन रखा है आपके लिए, आप देख सकते हैं क्वेश्चन आपके सामने है। तो कि होता क्या है पहले, तो ये चीज़ें क्या है, ये प्रोटेक्शन है जो हार्मफुल इंसेक्ट्स है उससे बचने के लिए, जो हमारे हेल्थ को प्रॉब्लम दे सकता है, जो हमें बीमारी दे सकता है, हमें डिजीज़ दे सकता है, या और भी कोई इश्यूज हो सकता है। अभी इंसेक्ट्स है, उस अगर आ, काट लिया तो कभी-कभी वहाँ पे फूल जाता है, सांप काट लिया तो मौत भी हो सकती है। तो उससे प्रोटेक्शन के लिए ये एक रिक्वायरमेंट है कंपनी के तरफ से और लेजिस्लेशन के तरफ से है। देख रहे हैं आप, ब्रेड भी सामने आपको दिखा, उसके ऊपर कीड़ा लगा हुआ है। एग्जाम्पल क्या है इंसेक्ट में, रोडेंट्स, यानी जो चूहे वगैरह है चलने वाले, जो स्लिप करके चलते हैं उसको रोडेंट्स बोलते हैं, या दूसरा एनिमल्स हुआ कि, या ऐसा कोई भी आ, कीड़ा हुआ जो फसल वगैरह भी कोई लगाया हो उसको डैमेज कर सकता हो, या बिल्डिंग या उसके आसपास कोई ऐसा कीड़ा जिससे हमें तकलीफ़ हो, हमारे वर्कर्स को तकलीफ़ हो, जो हमारे काम करने वाले लोग हैं उनको तकलीफ़ हो। तो इन तकलीफ़ों से बचने के लिए हमने पेस्ट कंट्रोल का एक प्रोसीजर रखा हुआ है कि कितने दिनों में पेस्ट कंट्रोल देना है। अभी इसमें देखिए कि अभी हमने कुछ पोस्टर भी लगाया है कि इसमें चूहा, चूहिया, स्क्वायरल, बर्ड्स, जो हड्डा होता है, वास्प होता है, बीज, चींटियाँ, कॉकरोच और जो पिस्सू वगैरह होते हैं, ये सब चीज़ें हमारे एरिया में बहुत सारे हैं। और अगर आप ऑयल एंड गैस के अंदर जाएंगे तो कहीं-कहीं मिट्टी वाली जगह पे सांप भी आपको मिलेगा, स्कॉर्पियन भी मिलेगा। इन चीज़ों से बचने के लिए पेस्ट कंट्रोल का सिस्टम रखा गया है। अब ये मेथड पता है पेस्ट कंट्रोल का मेथड क्या है, तो इंस्पेक्शन, जैसे फर्स्ट वो लोग क्या करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, ट्रैपिंग करते हैं। ट्रैपिंग माने फंसाना किसी चीज़ को, फिर पकड़ते भी हैं। तो एक पेस्टिसाइड है उनके पास, एक कीटनाशक दवाई है, उसके ज़रिए उन लोग पकड़ते हैं या फंसाते हैं या मारते हैं। तो ये चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जब भी हम पेस्ट कंट्रोल कराते हैं तो हमें ध्यान में रहना चाहिए, उनका थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन देना चाहिए, हेल्थ सर्टिफिकेट देखना चाहिए जो काम कर रहा है उसके लिए, और वो सारी वैलिड होनी चाहिए। जो भी वो लोग इक्विपमेंट टूल्स लेके आ रहे हैं उस टूल्स का वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए। एज ए एच एस ई पर्सन हम लोग ये सब चेक करना है। अभी हम लोग अगर जैसे घोंसला निकाल दिया, होल्स निकाल दिया, विंडो डोरवेज में कीड़ा मकोड़ा है उसको निकाल दिया, टेम्परेचर को कंट्रोल के जरिए भी हम पेस्ट को मारा, ट्रैपिंग किया जो जो पेस्ट वगैरह है उससे रिमूव फ्रॉम द एरिया, हम हमने अपने एरिया से इन कचरा चीज़ों को निकाला। अभी देखिए हजार्ड्स क्या है इसमें, स्किन इरिटेशन है, बर्न हो सकता है स्किन इसके जरिए, आई इरिटेशन हो सकता है, रेस्पिरेटरी का प्रॉब्लम हो सकता है जब अंदर पेस्टिसाइड इनहेलेशन होगा तो जहर जो इनहेलेशन होगा, ये पॉइजनस चीज़ें हैं, आपको तकलीफ दे सकती है। और इस तकलीफ की वजह से आदमी को अगर सही टाइम पे इलाज नहीं किया गया तो उसकी मौत भी हो सकती है। ये एक पॉइजन है, देख रहे हैं आप, साइनेज दिखाया गया है बिल्कुल, और ये साइनेज आपको क्लियर बता रहा है। आगे देखिए ये ये टूल्स है, इन टूल्स में जो कुछ टूल्स ऐसा है जिसका थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन चाहिए, जो मैंने जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन हैंड टूल्स होगा उसकी ज़रूरत नहीं है। केमिकल कार्ट्रिज बॉक्स है उसको उसका इनिशियल इंस्पेक्शन चाहिए, फॉगिंग मशीन का थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट चाहिए, ग्लू बोर्ड नॉर्मल चीज़ें होती है, मैकेनिकल ट्रैप भी होता है रोड। ये जो भी मशीन जो आपको दिख रहा है साइनेज के ऊपर, इनमें से एक दो जो है उसका हमें थर्ड पार्टी चाहिए, जैसे फॉगिंग मशीन वगैरह है, इसका थर्ड पार्टी चाहिए, तो याद रखना है। फिर पीपी इस पे हमें ध्यान देना है, रेस्पिरेटरी मास्क चाहिए, हैंड ग्लोव्स चाहिए, केमिकल रेसिस्टेंट फुटवियर चाहिए, प्रोटेक्टिव ग्लोव्स में केमिकल रेसिस्टेंट एप्रोन चाहिए, डिस्पोजेबल कवर ऑल चाहिए, लॉन्ग स्लीव शर्ट चाहिए, लॉन्ग स्लीव पैंट चाहिए, सेफ्टी ग्लासेस चाहिए, सेफ्टी गोगल्स चाहिए। तो ये सब चीज़ें होने से हम अपने आप को बचा सकते हैं। लास्ट डिफेंस लाइन है ये। अगर ये चीज़ें हैं तो हम अपना अपनी जो क्रू मेंबर्स है उनको सेव कर सकते हैं। आगे देखिए pest and snake control measures, ये हम सेफ्टी मेजर्स आपको बता रहे हैं। एमएसडीएस होना चाहिए, स्पिल किट होना चाहिए, हेल्थ सर्विलेंस बताया मैंने आपको होनी चाहिए जो टीम है। कोई भी आदमी पाँच से छः घंटे के अंदर उसके अंदर जा सकता है, पाँच छः छः घंटे के बाद, क्योंकि ट्रीटमेंट के बाद उसमें प्रॉब्लम आता रहता है। आदमी को पॉइजनस उसके अंदर जाएगा, अगर गया भी तो शॉर्ट ड्यूरेशन में उसको बाहर आना है। प्रेग्नेंट वोमन को मिनिमम फोर ट्वेंटी फोर आवर्स अंदर नहीं जाना है, कोशिश करना है दो दिन बाहर रहे, रिकमेंडेड है ये। फोर्टी एट आवर्स के बाद अपना अगर गया तो प्रीमाइसेज में आपने एंट्री किया तो कोशिश ये करना है कि जो भी चीज़ है अपने जो वॉश बेसिन वगैरह इन चीज़ों को वॉश करना है ताकि कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्पेशली आपको ध्यान देना है कि प्रेग्नेंट लेडी जो है वो अंदर जल्दी नहीं जाए।
अगर कुछ भी एलर्जिक होता है तो आप वहाँ उसके अंदर नहीं जाए, दो दिन से और भी बढ़ा दे टाइम। अगर कोई एलर्जिक आपको इन्फॉर्मेशन आता है किसी का बॉडी में तो आप दो दिन से भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और या आप मेडिकली हेल्प ले सकते हैं उसको अनदर टू डेज, दो दिन और बढ़ा दीजिए, चार दिन कर दीजिए, लेकिन इस पीरियड में आपको मेडिकल हेल्प लेना है। क्यों मेडिकल हेल्प इसलिए लेना है कि अगर कोई इश्यू हो गया तो उसको इमीडिएट मेडिकल वाले, वो लोग सर्टिफाइड होते हैं, वो लोग एक्सपीरियंस वाले होते हैं और वो उन लोगों के पास उसी की दवा है। तो परफेक्ट जगह पे हम जाएंगे तो हम अपने क्रू मेंबर्स को, मेन हमारा मकसद क्या होता है कि कोई भी एक्सीडेंट नहीं हो, कोई भी इंजरी नहीं हो, कोई भी इल हेल्थ नहीं हो, किसी के भी हेल्थ में कोई ऐसा एक्यूट हेल्थ इफेक्ट नहीं हो, क्रोनिक हेल्थ इफेक्ट नहीं हो, क्योंकि और एक्यूट में हमको पता चल जाएगा, वोमिट होगा, बहुत सारी चीज़ें होगी तो हमें पता चलेगा, लेकिन क्रोनिक नहीं पता चलेगा जब तक हम मेडिकल हेल्प नहीं लेंगे। तो हमारा आप लोग के साथ यही रिकमेंडेशन है कि आप मेडिकल हेल्प ज़रूर लें ताकि अपने लोगों को हम बचा सकें। आगे देखिए, मैंने ये क्वेश्चन तेरह क्वेश्चन रखा हुआ है, आप तेरह में आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि फूड आइटम को टाइटली पैक रखना है, कोई भी बर्तन वगैरह है उसको कवर करके रखना है, क्योंकि अगर उसमें जाएगा तो ये पॉइजनस आइटम है, ये आप खाएंगे, खाने के बाद प्रॉब्लम कौन सा होगा पता नहीं है। इंश्योर टू रिलोकेट पेट्स, कोई भी अगर आपके पास कोई पालतू जानवर है, बर्ड केज है, फिश टैंक्स है कोई, तो इन इनको उसके अंदर जाने के लिए बिल्कुल अलाउड नहीं है, उनको बिल्कुल बाहर निकाल देना है और रिकमेंडेड आवर्स के बाद ही उसको अंदर लेके जाना है। दसवां नंबर में देखिए, ensure the work area is cleaned, आपका वर्क एरिया क्लीन होना चाहिए। High standard of housekeeping is maintain upon re entry, जब भी आपको जाना है उसके पहले हाई स्टैंडर्ड हाउस कीपिंग होना चाहिए, यानी कोई भी कचरा उसके अंदर नहीं होना चाहिए। ग्यारह नंबर है switch off the air conditioner and unplug the all electrical devices in spraying area. जिस एरिया में है अपना एसी को बंद करना है, क्योंकि वो एसी के बाद वो चारों तरफ घूमेगा, फैलेगा, तो उससे अच्छा नहीं है, इसलिए इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस को अनप्लग कर देना है आप लोग। बारह नंबर में देखिए कि ensure pest control operators valid ID and chemicals are approved by the municipality. हम यहाँ पे काम करते हैं दुबई के अंदर, तो दुबई के अंदर हमें म्यूनसिपालिटी का अप्रूवल चाहिए उन लोगों को काम करने के लिए, और वही अप्रूव्ड कॉन्ट्रैक्टर pest control का काम कर सकती है। तो जब उनका आईडी हम वैलिड देख लेंगे, उनका मेडिकल सर्टिफिकेट वैलिड देख लेंगे, तो उनका एक लाइसेंस होता है वो हमें देखना है। याद रहे कि स्मोकिंग कहीं भी प्रोहिबिटेड है, आप लोग कहीं भी स्मोकिंग नहीं कर सकते हैं ड्यूरिंग वर्क एक्टिविटी, आउटसाइड जहाँ डेजिग्नेटेड एरिया है उधर कर सकते हैं आप लोग। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको वीडियो ये पसंद आया होगा। Thank you very much आपने सुना और आप लोग अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। किसी टाइप की वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि मुझे भी बनाने में अच्छा लगे। मैं हर दिन कोई ना कोई नई चीज़ सर्च करता हूं और उस पर वीडियो बनाता हूं। हमारा यही मकसद होता है कि हम ऑयल एंड गैस सेक्टर में काम करते हैं या कंस्ट्रक्शन में काम करते हैं, सिटी एरिया में काम करते हैं, तो हमारे जो भी बंदे हैं, जो भी हमारे काम करने वाले क्रू मेंबर्स हैं, हमारे साथी हैं, उनको कोई एक्सीडेंट नहीं हो, कोई इल हेल्थ नहीं हो, कोई इंजरी नहीं हो, सेफ रहें और सेफ अपने घर को जाएं। So thank you very much friends, see you again in next video.